नमस्कार। तो आपको पता है कि अब आने वाली परीक्षाएं जो है वो Himachal Pradesh public service commission के द्वारा जो है वो ली जाएंगी। तो Himachal Pradesh public service commission जो है वो परीक्षाएं लेगा। तो काफ़ी टाइम से आपके कमेंट्स भी आ रहे थे, मैसेज भी आ रहे थे कि Himachal Pradesh public service commission के प्रीवियस ईयर के पेपर्स को जो है वो रिवाइज करना स्टार्ट किया जाए, साथ में HPSSC को भी चलाया जाए और Himachal Pradesh public service commission के जो प्रीवियस पेपर हैं उनको भी थोड़ा सा फोकस किया जाए। तो देखिए, हम कोशिश करेंगे कि दोनों को मिक्स करके किया जाए, क्योंकि क्वेश्चन थोड़े थोड़े चेंज होते हैं, आपको पता चल जाएगा पैटर्न देख के। बहुत ज़्यादा परिवर्तन नहीं होता क्वेश्चन में, बस थोड़ा सा लेवल जो है वो क्वेश्चन का चेंज हो जाता है। परंतु कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो बड़ी पहले ही हार्ड आती थी, तो उससे हार्ड क्या ही आएगा। जैसे कि हिस्ट्री हो गया, कई बार बहुत टफ आती थी, तो उससे टफ क्या ही आएगा। तो हम हिस्ट्री ही जो है वो आज डिस्कस करेंगे और आपको पता चल जाएगा कि किस तरह से जो है वो पहले हिस्ट्री के पेपर जो है वो Himachal Pradesh public service commission में आए हैं। क्वेश्चन नंबर 137 से जो है अभी हम स्टार्ट करेंगे। बोलते हैं which of the following was not a part of Arya Samaj. तो बोलते हैं कि इनमें से कौन सा आर्य समाज का भाग नहीं था। देखिए, अगर हम आर्य समाज की बात करते हैं तो आर्य समाज का भाग इनमें से 11 प्रिंसिपल 11 मूल तत्व जो था वो नहीं थे। ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर है। 11 मूल तत्व जो थे वो आर्य समाज मूवमेंट का जो था वो भाग नहीं थे। अगर हम बात करते हैं आर्य समाज की, देखो आर्य समाज जो है इसकी स्थापना की गई थी कब, 1875 में। पहले तो इसकी स्थापना ध्यान रखना कि 1875 में इसको स्थापित किया गया था। दूसरा ध्यान रखना कि इसको किसके द्वारा जो था वो स्थापित किया गया था। देखो आर्य समाज को जो था वो स्थापित किया गया था स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा। इनके द्वारा नारा भी दिया गया था बैक टू वेदास, वेदों की ओर लौटो, ये नारा इनके द्वारा दिया गया था। ये तो बहुत ही बेसिक है, परंतु यहाँ पर एक नई चीज़ दी गई है, शुद्धि आंदोलन, शुद्धि मूवमेंट। इस शुद्धि मूवमेंट के बारे में हम जो है वो कुछ जानेंगे। आर्य समाज के द्वारा ये शुद्धि मूवमेंट जो था वो चलाई गई थी और ये शुद्धि मूवमेंट जो था वो काफ़ी कंट्रोवर्सी में भी जो था वो रही थी। क्यों रही थी इसके बारे में थोड़ा सा जानते हैं। तो आ, ये जो शुद्धि मूवमेंट आर्य समाज के द्वारा चलाई गई थी, शुद्धि प्रोग्राम भी इसको कह देते हैं। इसमें क्या था, इसमें इसमें जो है उन लोगों के लिए जिन लोगों ने अपना धर्म परिवर्तन कर लिया, पहले हिंदू थे परंतु हिंदू धर्म को उन्होंने चेंज कर दिया है, उन लोगों के लिए फिर से डोर ओपन करने की बात कही थी कि फिर से इन लोगों को हिंदू धर्म में जो है वो लाया जाए। तो नाम से पता चल रहा है शुद्धि, यानी कि जिन लोगों ने अपना धर्म परिवर्तन कर दिया है उनकी फिर से शुद्धि की जाए और हिंदू धर्म में उनको वापस लाया जाए। ये मूवमेंट जो था वो स्पेशल तौर से चलाई गई थी क्रिश्चियन मिशनरीज के खिलाफ, क्योंकि उस टाइम क्रिश्चियन धर्म जो था वो ज़्यादा प्रचलित था। तो क्या होता था कि ये जो मिशनरीज इनकी यहाँ पर होती थी, ये क्या करती थी कि लार्ज अमाउंट में जो है वो लोगों को कन्वर्ट कर देती थी हिंदू हिंदू धर्म से अपने अपने धर्म में, और ज़्यादातर ये फोकस रखते थे डिप्रेस्ड क्लासेस पर। तो इसके बाद एक और कंट्रोवर्सी इसमें आई जब इन्होंने 1882 में कऊ प्रोटेक्शन एसोसिएशन जो था वो स्थापित की। ये फिर और कंट्रोवर्सी में आ गई। और बाद में खैर हिंदू मुस्लिम राइट भी जो था वो बहुत सारे देखने को मिले थे, परंतु ये थी शुद्धि मूवमेंट की बैक टू अपने धर्म में लोगों को लाया जाए, हिंदू धर्म से लोग दूसरे धर्म में चले गए हैं। तो इतना यहाँ से कंफर्म हो गया। अगला क्वेश्चन देखिए 138 क्वेश्चन बोलते हैं who founded the Ramakrishnan Mission तो बोलते हैं रामाकृष्णन मिशन की स्थापना किसने की थी? ये मिशन भी इंपॉर्टेंट है। रामाकृष्णन मिशन की स्थापना स्वामी विवेकानंद जी के द्वारा की गई थी। ऑप्शन ए सही आंसर है। अब स्वामी विवेकानंद जी ने जो था वो रामाकृष्णन मिशन की स्थापना की थी। कब की थी इन्होंने? 1897 में इन्होंने रामाकृष्णन मिशन की स्थापना की थी। 1897 में कहाँ पर इन्होंने रामाकृष्णन मिशन की स्थापना की थी? वेल्लूर, जो कि कलकत्ता में स्थित है, वहाँ पर इन्होंने इसकी स्थापना जो था वो की थी। स्वामी विवेकानंद जी जो है, इनका नाम हम क्यों पढ़ते हैं? इनका नाम हम इसलिए भी पढ़ते हैं क्योंकि इन्होंने जो था वो 1893 में अमेरिका के शिकागो में एक जो था वो विश्व धर्म सम्मेलन जो था वो आयोजित किया गया था। यहाँ पर इन्होंने भाग लिया था और इन्होंने यहाँ पर बड़ी ही इम्प्रेसिव स्पीच जो, जो था वो दी थी और इसके बाद जो था ये बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध हुए, इनके थॉट बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध हुए। ये बहुत बड़ी पर्सनैलिटी है इंडिया की। इनके कामों के ऊपर आज भी रिसर्च किया जाता है। इनके काम आज भी ऐसे हैं जो लोगों को मोटिवेशन जो है वो प्रोवाइड करवाते हैं। तो स्वामी विवेकानंद जी जो था वो बहुत बड़ी पर्सनैलिटी थी, ये तो आपको पता ही है। इन्होंने रामाकृष्ण मिशन की स्थापना की और बाकी की डिटेल्स भी जो है आपने यहाँ से जान ली। तो इतना यहाँ से ध्यान रखें काफ़ी है। अगला है 139 क्वेश्चन, बोलते हैं vernacular press act 1878 was passed during the viceroyalty of, तो बोलते हैं किस वायसराय के समय 1878 ईस्वी का वर्नाकुलर प्रेस एक्ट जो था वो पारित किया गया था। अगर हम बात करते हैं वर्नाकुलर प्रेस एक्ट की, तो ये प्रेस एक्ट जो है वो 1878 का प्रेस एक्ट है, जब इसको पास किया गया था तो और उस टाइम जो वायसराय हुआ करते थे वो होते थे लॉर्ड लिटन। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। लॉर्ड लिटन जो था वो उस समय हुआ करते थे यहाँ के वायसराय। अब 1878 में इस एक्ट के तहत क्या किया गया, इस एक्ट के तहत जो था मजिस्ट्रेट को ये अधिकार दे दिया गया कि किसी भी देसी भाषा में जो समाचार प्रकाशित होता है उसके प्रकाशन को जो है वो रोक सके। और ऐसा क्यों होता था कि देसी भाषा को ही फोकस किया गया, क्योंकि जो रीजनल लैंग्वेज हमारी थी उसको जो था वो लोग इजीली पढ़ सकते थे। अब लोग इजीली पढ़ सकते थे तो लोग लिखते, जब उस टाइम के न्यूज़पेपर थे वो ज़्यादा अंग्रेजों के खिलाफ लिखते थे, खासकर जो देसी न्यूज़पेपर थे। अब अंग्रेज़ों को यहाँ से दिक्कत हो रही थी क्योंकि ज़्यादातर लोग लोकल भाषा को समझते थे, बहुत कम लोग ऐसे थे जो इंग्लिश भाषा को समझ पाते थे। और वहाँ से लोगों के मन में जो था वो अंग्रेज़ों के प्रति आक्रोश आता था। लोग कहीं पर आंदोलन करना है, उन न्यूज़पेपरों को पढ़कर लोग आंदोलन में एकत्रित हो जाते थे, तो इस तरह से इनको दिक्कत हो रही थी, इसलिए इन्होंने ऐसा किया। परंतु परंतु यहाँ पर एक और चीज़ पूछी जा सकती है कि वर्नाकुलर प्रेस एक्ट जो है इसको कब समाप्त कर दिया गया था? इसको 1882 में समाप्त भी कर दिया गया। अब समाप्त कर दिया गया तो ऑब्वियस सी बात है कि इसको समाप्त जब किया गया होगा 1882 में तो लॉर्ड लिटन का कार्यकाल तो नहीं रहा गया रहा होगा। उस टाइम था लॉर्ड रिपन का कार्यकाल, जिन्होंने इसको समाप्त कर दिया। इन्होंने कहा कि ये ठीक नहीं है, इसको समाप्त कर दो, तो इसको समाप्त भी कर दिया गया। अगर लॉर्ड लिटन और लॉर्ड रिपन के बारे में जानें, क्योंकि मेंस का exam जब आप देते हैं ना, तो मेंस के exam में क्या होता है, कई बार पूछ लेते हैं लॉर्ड लिटन के ऊपर नोट लिखने को, लॉर्ड रिपन के ऊपर नोट लिखने को। लॉर्ड लिटन के कार्यकाल के दौरान 1878 का ये एक्ट पारित किया गया। लॉर्ड लिटन के कार्यकाल के दौरान भारतीय सशस्त्र अधिनियम 1878 ये भी जो था, इसके द्वारा जो था भारतीयों के लिए शस्त्र रखने के लिए लाइसेंस जो था वो अनिवार्य कर दिया गया। और इन्हीं के कार्यकाल के दौरान जो था वो सिविल सेवा में भारतीयों की उम्र जो था वो 21 से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई। तो ये तो लॉर्ड लिटन के कार्यकाल के दौरान हुआ, परंतु लॉर्ड रिपन के कार्यकाल के दौरान भी बड़ी चीज़ें हुई। इन्होंने क्या किया, इन्होंने 1881 में जो था वो वास्तविक जनगणना जो था वो करवा दी थी। इनके कार्यकाल के दौरान जो था वो पहला फैक्ट्री अधिनियम 1881 में जो था वो पारित कर दिया गया था। 1882 में इन्होंने वर्नाकुलर प्रेस एक्ट जो था ये समाप्त कर दिया था। इनको father of local self government भी कहा जाता था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, 140 क्वेश्चन हमारे पास क्या पूछा गया है। यहाँ पर पूछा गया है in which language did Munshi Premchand start writing first. तो बोलते हैं कि मुंशी प्रेमचंद ने किस भाषा में सबसे पहले लिखना जो था वो प्रारंभ किया था। अगर हम मुंशी प्रेमचंद की बात करते हैं तो मुंशी प्रेमचंद एक बहुत ही प्रसिद्ध राइटर हैं। इन्होंने जो था वो उर्दू भाषा में सबसे पहले लिखना स्टार्ट किया था। ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर है। उर्दू भाषा में इन्होंने लिखना स्टार्ट किया था। इनके बारे में क्या क्या क्वेश्चन exam में पूछे जाते हैं तो देखो, मुंशी प्रेमचंद जी के बारे में आपको पता होना चाहिए कि इनका जो ओरिजिनल नाम था वो क्या था। इनका ओरिजिनल नाम था धनपत राय श्रीवास्तव। धनपत राय श्रीवास्तव जो था वो इनका ओरिजिनल नाम था। पटवारी जैसे exam में इनका ओरिजिनल नाम कई बार पूछ लिया जाता है। पटवारी क्या बड़े exam में भी कई बार इनका नाम पूछ लिया जाता है। एचपी, अब तो हम Himachal Pradesh public service commission ही कहेंगे, इसके exam में यहाँ पर पूछा गया कि ओरिजिनली इन्होंने उर्दू में लिखना शुरू किया सबसे पहले। हिंदी में भी इन्होंने बहुत काम किया था। जब ये लिख रहे थे तो इन्होंने अपना पेन नेम अडॉप्ट किया था जो उसका वो कौन सा था, तो इन्होंने जो था वो जब स्टार्टिंग स्टार्टिंग में ये लिख रहे थे तो इन्होंने नवाब राय के नाम से लिखना शुरू किया, परंतु फिर इनको लगा कि चलो कुछ बात नहीं बन रही, तो इन्होंने अपना नाम फिर से चेंज कर लिया, स्विच कर लिया इन्होंने। इन्होंने प्रेमचंद नाम से जो है वो लिखना स्टार्ट किया। तो प्रेमचंद नाम से इन्होंने लिखना स्टार्ट किया और इन्होंने बहुत सारे जो था वो इम्पोर्टेंट कहानियाँ जो है वो शॉर्ट कहानियाँ लिखी इन्होंने।
और इनकी जो फेमस कहानी है उनके नाम पूछ लिए जाते हैं, जैसे कि गोदान। गोदान इन्होंने जो था इनका बहुत ही फेमस वर्क रहा है। इन्होंने जो है वो रंग भूमि लिखी है, इन्होंने जो है वो काम भूमि लिखी है, प्रतिज्ञा कायाकल्प नाम से एक कहानी लिखी है, सेवा सदन नाम से इन्होंने एक कहानी लिखी है। ये इनके इम्पोर्टेंट वर्क जो हैं वो रहे हैं। तो इनके इम्पोर्टेंट वर्क आपने ज़रूर ध्यान रखने हैं, क्योंकि अगर exam में यहाँ से क्वेश्चन बनता है तो यही क्वेश्चन बन सकता है कि कौन से पेन नेम से इन्होंने लिखना शुरू किया, इनका नाम क्या था। ये ऐसे पूछ सकते हैं कि गोदान किसकी राइटिंग रही है, तो गोदान मुंशी प्रेमचंद की रही है। इन्होंने किस किस नाम से लिखना स्टार्ट किया, ये सारे क्वेश्चंस यहाँ से बनेंगे। तो इन क्वेश्चंस को आप क्लियर कर लीजिए, अभी से क्लियर होंगे, रिवीजन ही आगे करेंगे, ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी। 141 क्वेश्चन देखिए, 141 क्वेश्चन में बोलते हैं which act proposed the all India federation. तो बोलते हैं कि ऑल इंडिया फेडरेशन, अखिल भारत संघ किस अधिनियम के द्वारा जो था वो प्रस्तावित किया गया था। अगर हम बात करते हैं अखिल भारतीय संघ की, ऑल इंडिया फेडरेशन की, तो ये किसके द्वारा जो था वो प्रस्तावित की गई थी? ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के द्वारा प्रस्तावित की गई थी। अगर हम एक्ट के बारे में पढ़ते हैं तो देखो एक्ट के बारे में भी क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। जरूर ध्यान रखें कि अगर एलाइड जैसे exam की तैयारी कर रहे हैं तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 और भी बाकी के जो एक्ट हैं उनके बारे में नोट भी लिखने को आ सकता है 4-5 नंबर का, तो ये भी आप ध्यान रखें। अब नाइन नाइनटीन थर्टी फाइव है, सॉरी ये 1935 है, इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी प्राप्त करते हैं। अब देखो ये जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 है ये ऑल इंडिया फेडरेशन के बारे में जो है बात करता है। इसमें ये डिवाइड कर देता है सेंटर और स्टेट के बीच में पावर, सेंटर सेंटर या यूनिट के बीच में पावर्स आप कह लीजिए, किस तरह से फेडरल लिस्ट और प्रोविंशियल लिस्ट के माध्यम से और कॉन्करेंट लिस्ट के माध्यम से जो है ये चीज़ों को डिवाइड करता है। यहाँ पर ये कहते हैं कि रेजिडरी पावर जो होगी वो किसके पास होगी, वो वाइसराय के पास होगी। और यही एक्ट बात करता है डायरकी को एबोलिश करने की, और कहाँ पर एबोलिश करने की बात करता है, ये प्रोविंसेस में एबोलिश करने की इसको बात करता है, और इंट्रोड्यूस प्रोविंशियल ऑटोनॉमी की जो था ये बात करता था। और ये बात करता था कि सेंटर में जो है वो डायरेक्टली अडॉप्ट की जानी चाहिए, द्वैध शासन जिसको आप कहते हैं वो सेंटर में अडॉप्ट किया जाना चाहिए। इसके अलावा ये और क्या क्या बातें करते थे, ये बात करते थे कि काउंसिल ऑफ इंडिया जो है वो उसको स्टेबलाइज किया जाए, उसको जो है वो एबोलिश किया जाए, sorry abolish the council of India की बात करता था। और एस्टेबलाइज्ड जो कि 1858 के एक्ट के तहत जो था वो एस्टेबलाइज हुई थी। और इसके अलावा ये बात करता था कि जो टोटल 11 प्रोविंसेस इंडिया में है उनमें से 6 प्रोविंसेस में जो है वो क्या होना चाहिए, बाई कैमरलिज्म होना चाहिए। और इसी एक्ट के तहत फेडरल कोर्ट को भी जो था वो एस्टेबलाइज किया गया, और it was set up in 1937 federal court, ये ध्यान रखें। इसने रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की एस्टेब्लाइज को ले एस्टेब्लाइजमेंट को लेकर भी जो था वो अनुमति प्रोवाइड करवाई थी। और इसने जो था जो फ्रेंचाइज होती थी, फ्रेंचाइज को जो था वो एक्सटेंड कर दिया था। अब about ten percent of total population जो था वो उसके पास वोटिंग राइट जो था वो हो गए थे। तो फ्रेंचाइज के बारे में भी ध्यान रखना है। इंपॉर्टेंट क्या क्या हो गया, इसने जो डायरकी के बारे में एबोलिश और इसको एस्टेबलाइज करने की बात कही, इसने बाइकैमरलिज्म को एस्टेबलाइज करने की बात कही, इसने जो था वो ऑल इंडिया फेडरेशन की एस्टेब्लिशमेंट की बात की, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की बात की, फेडरल कोर्ट की बात की। ये सारी चीज़ें यहाँ से इंपॉर्टेंट है और डेफिनेटली यहाँ से क्वेश्चन बनता ही बनता है। अब देखो यहाँ पर वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे की थीम पूछी गई है। तो देखो थीम तो हमारे लिए अभी इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे जो है वो जून पाँच को मनाया जाता है। जब जून पाँच को ये मनाया जाएगा तब इसकी थीम आएगी इस वर्ष की और वो इंपॉर्टेंट होगी, तब हम उसके बारे में बात करेंगे। परंतु यहाँ से हम फरवरी महीने के कुछ एक इंपॉर्टेंट डेज की थीम जो है उसके बारे में बात कर सकते हैं। कौन कौन से इंपॉर्टेंट डे, परंतु उससे पहले आप एक चीज़ जान लीजिए कि अगर आप तैयारी अब कर ही रहे हैं एग्ज़ाम की और Himachal Pradesh public service commission भी पेपर को कंडक्ट करवा रहा है, इस बात की भी बात हो चुकी है, तो इम्पॉर्टेंट डेज पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए, उनको नोट करना स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि अक्सर देखा गया है कि ये जो पब्लिक सर्विस कमीशन है ये इंपॉर्टेंट डेज के ऊपर क्वेश्चन पूछ लेता है। तो फरवरी में जो इम्पोर्टेंट डे मनाए गए उनको मैं एक बार बोल देता हूँ, आप सुन लीजिए। पहली फरवरी को इंडियन कोस्ट गार्ड डे जो था वो मनाया गया और सेकंड फरवरी को जो था वो world wetland day most important day बनाया गया। चार फरवरी को जो था वो वर्ल्ड कैंसर डे मनाया गया। मैंने पूछा था आपसे और बहुत सारे सभी ने कमेंट करके सही आंसर बताया था कि वर्ल्ड कैंसर डे चार फरवरी को जो है वो मनाया जाता है। और सेफर इंटरनेट डे मनाया जाता है आठ फरवरी को और इसके अलावा वर्ल्ड पल्सिस डे मनाया जाता है दस फरवरी को। इसके अलावा दस फरवरी के बाद जो है जो इम्पोर्टेंट डे मनाया जाता है वो थर्टीन फरवरी को मनाया जाता है वर्ल्ड रेडियो डे, वो आपने ध्यान रखना है। वर्ल्ड रेडियो डे के बाद बीस फरवरी को world day of social justice जो है वो मनाया जाता है। बीस फरवरी के बाद इम्पोर्टेंट डे जो मनाया जाता है वो इक्कीस फरवरी को मनाया जाता है। इंटरनेशनल मदर लैंग्वेज डे जो है वो मनाया जाता है। और 21 फरवरी के बाद इम्पोर्टेंट डे जो मनाया जाता है वो 24 फरवरी को मनाया जाता है। सेंट्रल एक्साइज डे जो है वो मनाया जाता है। और उसके बाद 28 फरवरी को जो है वो मनाया जाता है नेशनल साइंस डे। ये तो हो गए इम्पोर्टेंट डे जो आपने ध्यान रखने हैं। परंतु मैंने कहा था कि थीम भी हम डिस्कस करेंगे। थीम हम दो इंपॉर्टेंट डेज की डिस्कस करेंगे, एक वर्ल्ड वेटलैंड डे जो दो फरवरी को मनाया जाता है और एक वर्ल्ड कैंसर डे जो चार फरवरी को जो है वो मनाया गया। तो 2023 में इसकी थीम थी वेटलैंड रेस्टोरेशन, ये आपने ध्यान रखना है। वेटलैंड रेस्टोरेशन जो था वो 2023 में वर्ल्ड वेटलैंड डे की थीम जो है वो रही है।
या फिर ऑप्शन में आपके साथ, आपके पास इस तरह से भी हो सकता है, it is time for wetland restoration, ये भी जो है वो सही है। ये दोनों ही मतलब तो एक ही हुआ, it is time for wetland restoration and wetland restoration, ये एक ही बात है। और वर्ल्ड कैंसर डे जो कि 4 फरवरी को मनाया जाता है, उसकी जो थीम थी वो थी close the care gap. Close the care gap आपने ध्यान रखना है, क्लोज दी केयर गैप जो था वो उसकी थीम थी वर्ल्ड कैंसर डे की। ये थीम जो था वो क्लियर हो गई, ये इंपॉर्टेंट थी। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में बोलते हैं 143 में बोलते हैं which viceroy gave a personal donation to the college of college at Aligarh. तो बोलते हैं किस वाइसराय ने जो था वो अलीगढ़ कॉलेज को जो था वो अलीगढ़ कॉलेज को निजी चंदा जो था वो दिया था, पर्सनल मतलब कि अपने जेब से दिया था, सरकारी खर्चे से नहीं दिया था। तो ये किसके द्वारा दिया गया था? ये दिया गया था लॉर्ड नॉर्थ ब्रुक के द्वारा। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है, लॉर्ड नॉर्थ ब्रुक के द्वारा दिया गया था। अब लॉर्ड नॉर्थ ब्रुक के बारे में थोड़ा सा जानेंगे ताकि इनके बारे में क्वेश्चन पूछा जाए तब आपको जानकारी वहां पर मिल सके। लॉर्ड नॉर्थ ब्रुक जो था वो 1872 से 1876 के बीच में जो था वो रहे थे। कब? 1872 से 1876 के बीच में रहे थे। इनके कार्यकाल के दौरान अगर इंपॉर्टेंट कोई चीज़ हुई थी जो आपको याद रखनी है वो हुआ था कूका आंदोलन। कूका आंदोलन जो था वो इनके कार्यकाल के दौरान हुआ था और पंजाब का ये प्रसिद्ध था कूका आंदोलन। इन्हीं के कार्यकाल के दौरान जो था वो 1873-4 में जो था वो बिहार और बंगाल के एक बहुत बड़े हिस्से में जो था वो अकाल भी जो था वो पड़ा था। तो ये दो पॉइंट इनके बारे में ध्यान रखें। तीसरा पॉइंट ध्यान रखें कि अलीगढ़ कॉलेज को इन्होंने पर्सनली डोनेशन जो था वो दी थी। आप अक्सर जो चीज़ पढ़ते हैं वो पढ़ते हैं अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के बारे में। तो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के बारे में कुछ जान लेते हैं। ये जो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी है ये कहाँ पर स्थित है? तो ये अलीगढ़ उत्तर प्रदेश में जो है वो स्थित है। इसको एस्टेबलाइज किया गया था सर सैयद अहमद खान के द्वारा और जब इसको एस्टेबलाइज किया गया था तो इसका नाम था Mohammad Anglo Oriental College. In 1875 जो था वो इसको एस्टेबलाइज किया गया था, ये भी ध्यान रखें। ये सारी चीज़ें इसके बारे में ध्यान रखें कि ये कहाँ पर स्थित है, इसको किसने स्थापित किया, किस किस तरह से बातें हुई, तो ये ध्यान रखना है। बस इतना काफ़ी है यहाँ से। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं यहाँ पर। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं 144 क्वेश्चन में बोलते हैं which of the following books is not matched correctly. कुछ किताबें दी गई हैं, अब कहते हैं कि कौन सी किताब करेक्टली मैच नहीं की गई है। डायरेक्टली आंसर की बात करते हैं, फिर डिटेल में जानते हैं। अनहैप्पी इंडिया किताब जो था वो बाल गंगाधर तिलक जी के द्वारा नहीं लिखी गई थी। तो अनहैप्पी इंडिया किताब जो था वो किसके द्वारा लिखी गई थी? अब देखो अनहैप्पी इंडिया की अगर हम बात करते हैं, ये किताब लिखी गई थी लाला लाजपत राय जी के द्वारा। किसने लिखी थी? इसको काट दीजिए, और लाला लाजपत राय जी के द्वारा ये किताब लिखी गई थी, ये आपने ध्यान रखना है। और आपने ध्यान रखना है कि आनंद मठ किसके द्वारा लिखा गया था? ये बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा लिखा गया था। सत्यार्थ प्रकाश दयानंद सरस्वती जी के द्वारा। गोदान की अभी हम बात कर रहे थे तो ये मुंशी प्रेमचंद जी के द्वारा लिखा गया था।
तो ये सारे हो गया, परंतु अब और भी ऐसी किताबें होंगी जो exam में पूछी जा सकती हैं, तो क्यों ना शुरुआत की जाए बाल गंगाधर तिलक जी के साथ ही। बाल गंगाधर तिलक जी ने जो था वो कौन सी किताब लिखी थी? तिलक जी ने जो था वो कर्म योग शास्त्र किताब जो था वो लिखी थी। इसको जो था वो गीता रहस्य के नाम से भी जाना जाता था और श्रीमद् भगवत गीता रहस्य भी इसको कहा जाता था। ये 1915 में जो था वो पब्लिश हुई थी। इनके द्वारा एक किताब लिखी गई थी जिसका नाम था द ओरियन। द ओरियन किताब इनके द्वारा लिखी गई थी। ये book of psychology based on astronomy थी, ये 1893 में पब्लिश हुई थी। इनके द्वारा एक किताब लिखी गई थी जिसका नाम था the Arctic home in the Vedas. ये किताब भी इनके द्वारा लिखी गई थी। तो ये किताबें आपने इनके द्वारा जो लिखी गई हैं वो आपने ध्यान रखनी है, ये बहुत इंपॉर्टेंट हो गई आपके लिए, नोट कर लेना चाहे अगर टाइम हो आपके पास, और हम वैसे भी रिवाइज करते रहेंगे आगे। लाला लाजपत राय जी के द्वारा जो अनहैप्पी इंडिया किताब लिखी गई थी ये 1928 में लिखी गई थी। ये किताब एक किताब के उत्तर में लिखी गई थी, मतलब किसी किताब को रिप्लाई किया गया था इस किताब को लिख के, तो वो किस किताब को रिप्लाई किया गया था? तो कैथरीन मेयो के द्वारा एक किताब लिखी गई थी जिसका नाम था मदर इंडिया। तो मदर इंडिया को रिप्लाई में जो था, मदर इंडिया किताब के रिप्लाई में इन्होंने ये अनहैप्पी इंडिया किताब जो था वो लिख दी थी। सोचो रिप्लाई करने के लिए किताब ही लिख दी, तो इनकी राइटिंग कैपेबिलिटीज़ देखिए आप, कैपेसिटीज़ देखिए कि कितनी कैपेसिटीज़ होंगी इनमें लिखने की, किस तरह से ये चीज़ों को लिख देते थे। तो ये हमने जान लिया इंपॉर्टेंट। लिखने की हैबिट जो है ना वो बहुत ही प्यारी होती है, अगर एक बार कमांड बन जाए तो जिसको अच्छे से लिखना आता है ना वो कुछ भी कर सकता है, फिर कोई भी टेस्ट उसके लिए बड़ा नहीं रह जाता। खैर अलग बात है। अगला क्वेश्चन देखते हैं 145 क्वेश्चन, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। HPSSC ने भी बहुत बार पूछा था, अब हिमाचल प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन जो है भविष्य में पूछ सकता है। बोलते हैं Indian university act passed in, तो बोलते हैं कि भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम कब पारित हुआ था। देखो भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम कब पारित हुआ था, ये 1904 में पारित हुआ था। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। कब? 1905, 1904 में। ये आपको क्लियर हो गया। अब इंडियन यूनिवर्सिटी एक्ट के बारे में थोड़ा सा जानेंगे और हम थोड़ा सा जान लेंगे यहाँ से अलग अलग चीज़ों के बारे में जो exam में पूछी जाती हैं। ये जो 1904 में इंडियन एक्ट, इंडियन यूनिवर्सिटी एक्ट पारित किया गया था, इससे इससे क्या फोकस करने की कोशिश की गई थी? इससे कोशिश की गई थी कि फोकस किया जाए यूनिवर्सिटी एजुकेशन के ऊपर, फोकस किया जाए रिसर्च और स्टडी के ऊपर, फोकस किया जाए कि क्वालिटी एजुकेशन बच्चों को प्रोवाइड करवाई जाए। इसी तरह के कमीशन जो exam में पूछे जाते हैं, एक वुड्स डिस्पैच कमीशन पूछ लिया जाता है, ये 1854 का कमीशन है। एक हंटर कमीशन पूछ लिया जाता है, ये 1882 1883 का कमीशन है। एचएस में बहुत बार ये कमीशन पूछे गए हैं, तो इनको ध्यान रखना। एक वुड्स डिस्पैच कमीशन 1880 1854 का, हंटर कमीशन 1882 83 का और आपका इंडियन यूनिवर्सिटी एक्ट 1904 का, इनको ध्यान रख लें, ये बहुत है। यहाँ से थोड़ा थोड़ा तो हमने रिवाइज कर भी लिया।
तो वीडियो के लास्ट में आपको पता है हम इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन जो है वो डिस्कस करते हैं, तो वही इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। और उससे पहले आप मुझे कमेंट करके बता दीजिए कि अभी हाल फिलहाल में हिमाचल प्रदेश के नए गवर्नर जो हैं वो कौन बने हैं। पिछले कल ही हमने गिरिराज पत्रिका में डिस्कस किया था, जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए। अब एक क्वेश्चन सबसे पहले हम डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। हमने जो था वो करंट अफेयर, मैंने TELEGRAM पर एक क्विज डाला था आपको करंट अफेयर का, जिसमें कन्फ्यूज़न कुछ लोगों को हुआ। क्वेश्चन मैंने इसीलिए डाला था क्योंकि आपको वहाँ पर कन्फ्यूज़न होना ही था, क्योंकि ढंग से जब नहीं पढ़ा होता है तब कन्फ्यूज़न हो जाता है, जब कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होते हैं। तो यही कॉन्सेप्ट क्लियर करना तो हमारा मोटिव है। देखो, दादा साहेब फाल्के अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह की हमने बात की थी। ये जो अभी हाल फिलहाल में दादा साहेब फाल्के अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह हुआ, क्वेश्चन मैंने पूछा था कि इसमें फिल्म ऑफ द ईयर किसे चुना गया है। तो फिल्म ऑफ द ईयर जो है वो चुना गया है आर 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 को। ये ट्रिपल आर इस फिल्म को जो है वो चुना गया है। मैंने ऑप्शन में दिया था द कश्मीर फाइल भी, द कश्मीर फाइल मैंने ऑप्शन में दिया था और बच्चे वहीं पर कंफ्यूज हो गए क्योंकि उन्होंने कश्मीर फाइल ही पढ़ा था। कश्मीर फाइल क्यों पढ़ा होगा उन्होंने? क्योंकि कश्मीर फाइल को भी जो है वो अवार्ड मिला है, परंतु इसको अवार्ड मिला है बेस्ट फिल्म का अवार्ड। बेस्ट फिल्म अवार्ड मिला है कश्मीर फाइल को। और आपने ध्यान रखना है कि film of the year award मिला है आर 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 को। अब आपको ज़रूर कंफ्यूजन नहीं रहा होगा, यहाँ से आपका कंफ्यूजन दूर हो गया होगा। Best film, film of the year और बेस्ट एक्टर, बेस्ट एक्टर का अवार्ड रणबीर कपूर को दिया गया है और बेस्ट एक्ट्रेस आलिया भट्ट को जो है वो दिया गया है। इतना काफ़ी है। Best film, film of the year, best actor, best actress, इतना काफ़ी है। डिटेल से पढ़ना होगा तो आप पढ़ सकते हैं, अपने लेवल पर नोट्स बना सकते हैं, परंतु मेरे हिसाब से इतना काफ़ी है अगर आप छोटे exam की तैयारी कर रहे हैं। अभी हाल फिलहाल में जो है वो यूपीआई ने, यूपीआई अभी चर्चा में भी था काफ़ी, यूपीआई ने जो है वो, वो एक देश के साथ मिलकर जो है वो क्रॉस बॉर्डर कनेक्टिविटी जो है वो लॉन्च किया है। तो ये किसके साथ किया है? सिंगापुर के साथ मिलकर किया है। ये पहले भी इस तरह के क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं और आगे भी पूछे जाएंगे, तो सिंगापुर का नाम ज़रूर ध्यान रखें, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट हो गया। दो करंट अफेयर के क्वेश्चन ज़रूर याद रखें, ये दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट हैं और बहुत कॉन्सेप्ट आपके यहाँ से क्लियर अब हो जाते हैं। आने वाली हर एक अपडेट के लिए TELEGRAM पर जुड़ जाइए हमारे साथ। TELEGRAM पर जुड़ने के लिए अपने TELEGRAM से at the rate all exam thirty one search करना, वहाँ पर आपको गिरिराज पत्रिका की जो हमने discuss MCQ based question PDF भी वहाँ पर उनकी मिल जाएगी। वहाँ पर बाकी सारी इंपॉर्टेंट पीडीएफ्स आपको मिल जाएंगी जहाँ से आपको आपके exam में हेल्प मिलेगी। तो आज की इस वीडियो में इतना ही काफ़ी है। So that's all for today. Thank you, thank you very much for watching and listening it very patiently.